Bollywood और टीवी शोज की न्यूज चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें latest news सबसे पहले पाने के लिए।
बॉलीवुड के दबंग खान यानी सलमान खान फिल्म इंडस्ट्री में किसी से दोस्ती निभाते हैं तो आखिरी दम तक उसका साथ नहीं छोड़ते हैं। वहीं दुश्मनी निभाने में भी वो किसी से कम नहीं है। रणबीर कपूर सलमान खान की इसी लिस्ट में शामिल हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इन दोनों स्टार्स की दुश्मनी का कारण कहीं ना कहीं katrina kaif रही हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सलमान खान और रणबीर कपूर में हाथापाई तक हो चुकी है? एक रिपोर्ट के अनुसार ये बात उन दिनों की है जब रणबीर कपूर सिर्फ स्टार किड के तौर पर जाने जाते थे। उन्होंने तब तक कोई भी बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म नहीं दी थी। सलमान खान और रणबीर के बीच हाथापाई की ये घटना मुंबई के एक वी I P club की है। इस दौरान एक्टर sanjay dutt भी इन दोनों के साथ वहां पर मौजूद थे। रिपोर्ट के मुताबिक सलमान खान रणबीर कपूर और sanjay dutt के साथ अपनी दो फिल्म वांटेड और रेडी की सक्सेस पार्टी एंजॉय कर रहे थे। गौरतलब है कि पार्टी में मौजूद किसी अन्य इंसान ने सलमान खान और रणबीर कपूर को भड़काऊ बातों से एक दूसरे के खिलाफ भड़का दिया। कुछ देर बाद दोनों स्टार्स खुलकर एक दूसरे के सामने आए और जुबान लड़ाने लगे। देखते ही देखते बहस इतनी बढ़ गई कि सलमान खान ने रणबीर कपूर को धक्का दिया और थप्पड़ मार दिया। इसके तुरंत बाद ही sanjay dutt ने इन दोनों का बीच बचाव किया। इसके बाद रणबीर कपूर वहां से चले गए। खबरों की माने तो घटना के बाद सलमान खान के पिता सलीम खान ने बेटे की इस गलती के लिए रणबीर कपूर और उनके परिवार से माफी भी मांगी। आपको बता दें कि सलमान खान katrina kaif के लिए काफी प्रोटेक्टिव फील करते हैं। हाल ही में सलमान ने कटरीना की एक पुरानी वायरल तस्वीर को लेकर उनका बचाव किया। ये तस्वीर उस समय की है जब कटरीना रणबीर कपूर के साथ रिलेशनशिप में थी, तो इन दोनों की बीच पर छुट्टियां मनाते तस्वीरें वायरल हुई थी। इस तस्वीर के बचाव में सलमान ने कहा था कि लोगों को इस तरह अपनी पर्सनल लाइफ पब्लिक नहीं करनी चाहिए। अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं।